बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक हो, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। सो, आज मैं आपके साथ बहुत ही यूनिक सी baby scarf आपके साथ में शेयर करूंगी और I hope मेरी आज की वीडियो जो है वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। और ये scarf जो है ना बनने के बाद इतना ज़्यादा कोई खूबसूरत सा लग रहा था, मैं आपको बता नहीं सकती ये कितनी ज़्यादा जो है इसकी ब्यूटीफुल सी लुक आ रही थी। और मुझे जो है ये scarf बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी, बट आपने कमेंट्स करके बताना है आपको ये scarf कैसी लगी, ठीक है। सो अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को लाजमी लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब भी कर लें। और जो मेरे देखने वाले व्यूवर्स हैं उन्हें तो पता ही है कि मैं जो हूँ किस मेथड से आपके साथ जो है stitching अपनी जो है शेयर करती हूँ। और मैं गारंटी देती हूँ कि आप मेरी वीडियो सिर्फ एक दफ़ा देखेंगे और इस ये डिज़ाइन जो है आप ख़ुद बनाना सीख जाएंगे। इसकी रीज़न क्या है, जो भी मेरे पास नाप होता है मैं उससे जो है अपनी stitching शेयर करती हूँ। और अब मैं यहाँ अच्छी तरह से scarf सेट करके रखी हूँ। और अब मैं यहाँ से ये जो सर के पास ये जो राउंड है ना, यहाँ से हमने हाफ़ इंच जो है एक्स्ट्रा जो हमारी सिलाई में जाएगी ये मैं ये रख रही हूँ, ठीक है। ये हाफ़ इंच हमारी सिलाई में चली गई ऊपर। और अब हम इसकी फुल लेंथ नापेंगे तो हमारी जो है फुल लेंथ जो है साढ़े उन्नीस इंच आ रही है, ठीक है। और अब मैं यहाँ इसको बीस इंच मान लेती हूँ, ठीक है। हाफ़ इंच का कोई इशू नहीं होता। और अब मैं इसकी बीस इंच जो है मैं इसकी लंबाई नाप लूँगी और दो इंच जो है हमारी फ्रिल में चली जाएगी, ठीक है। ये अठारह और उन्नीस जो है ना वो हमारी फ्रिल हम जो लगाएंगे ना ये हमारी फ्रिल में आ जाएगी, ठीक है। और अब जो मैं फुल लेंथ इसकी लगाऊंगी ना बैक साइड, ये मैं अठारह इंच की लगाऊंगी, ठीक है। और फ्रंट साइड जो है आपने सत्रह इंच की लगा लेनी है, मतलब एक इंच जो है फ्रंट साइड से हम शॉर्ट कर देते हैं। तो ये हमारी बैक साइड की लेंथ I hope आपको समझ आ गई होगी। दो इंच हमारी फ्रिल में जाएगी, इसलिए इसलिए मैं यहाँ अठारह इंच की बैक साइड की लेंथ लगाऊंगी, ठीक है। और अब इसके बाद जो है ये फ्रंट, ये जो है ना रेडीमेड scarf है, ठीक है। और इन्होंने जो है फ्रंट साइड से जो है ना बहुत ज़्यादा शॉर्ट जो है ना लेंथ जो है इनकी बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, ठीक है। और अब मैं आपको अपनी जो मेजरमेंट है ना मैं वो बता रही हूँ। अगर आपने बैक साइड से जो है ना, अगर आप ये देखें, अगर आपने बैक साइड से अठारह इंच लिया है ना तो आपने फ्रंट साइड से जो है ना एक इंच जो है ना प्लस कर देना है ऊपर, ठीक है। सत्रह इंच जो है आपने फ्रंट साइड से ले लेनी है और बैक साइड से जो है हम अठारह इंच की लगा लेंगे, ठीक है। और अब इस तरह से हमारी बैक फ्रंट की जो है मेजरमेंट हो गई। और अब इसके बाद जो है ये जो सर की साइड होती है ना, अब हम इसकी मेजरमेंट करेंगे। और इसकी मेजरमेंट करने के लिए आपने बिल्कुल अच्छी तरह से ना सेट करके scarf को पहले रखना है। और अब इसके बाद जो है यहाँ से आपने इसकी मेजरमेंट करनी है। अब ये देखें ये फोर इंच हमारी जो है ये कंप्लीट आ रही है सिलने के बाद। और अब मैं यहाँ साढ़े चार इंच की cutting करूँगी और हाफ़ इंच जो है वो हमारी सिलाई में चली जाएगी, ठीक है।
और अब यहाँ मेरे पास दो गज़ फैब्रिक है, दो साल की बेबी के लिए मैं scarf बना रही हूँ, तो मेरे पास यहाँ दो गज़ फैब्रिक है। आप चाहें तो डेढ़ गज़ फैब्रिक भी ले सकते हैं, डेढ़ गज़ में भी आराम से जो है scarf बनकर तैयार हो जाएगी। और अब इसके लिए जो है यहाँ मेरे पास ये लेस है और ये जो है मैं सर के पास इसे मैं यूज़ करूँगी, ठीक है। ये इतनी से ही पीस है मेरे पास। और ये वाली जो ब्यूटीफुल सी लेस है ये मैं scarf के पूरे राउंड में मैं इसे यूज़ करूँगी। और इस तरह की कोई भी आपके पास लेसेज हों, इस तरह से ये जैसे छोटा सा ये लेस है मैं यहाँ पे सर के पास यूज़ करूँगी, तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। और अब जो यहाँ मेरे पास ये जो खुली वाली साइड है, यहाँ से मैं इसकी फ्रंट साइड के निशान लगाऊंगी और इसकी जो निशान है ये मेरे पास ये, ये मैं सत्रह इंच के निशान लगाऊंगी फ्रंट साइड, ठीक है। तो ये हमारी सत्रह, सत्रह इंच जो है फ्रंट साइड के निशान हो गई। और अब इसके बाद जो है बैक साइड के हम निशान लगाएंगे। और ये जो बंद वाली साइड है ये हमारी बैक साइड होगी, ठीक है। तो इस तरह से आपने जो है ना जस्ट इसके कोने में जो है इंची टेप आपने रखना है। और अब इसकी जो है बैक साइड के निशान है मैं यहाँ इसकी अठारह इंच के निशान लगा लूँगी। तो ये हमारी जो है निशान कंप्लीट हो जाएगी इस तरह से। फ्रंट और बैक जो है हमने ये निशान कंप्लीट कर लिए हैं। और अब इसके बाद जो है अब देखें यहाँ ये कोने हैं ना, इसके बाद आपने जो है इंची टेप को इस तरह से रखना है और एक राउंड सर्कल जो है ना आपको निशान लगाते जाना है इस तरह से। ये इस तरह से जो है ना आपने अठारह इंच पे निशान लगाना है। और जो आगे जो फ्रंट साइड जो हमने जो सत्रह इंच के निशान लगाई है ना, वहाँ से आपने जो है ज़रा ज़रा सा कम कर देना है। और लास्ट में उसी निशान पे जो है आपने जा कर के निशान को ख़त्म करनी है, ठीक है। और इस तरह से ये देखें ये जो है ना अठारह इंच के निशान जो है हम यहाँ इस कोने में बस आपने इंची टेप को रखना है और एक राउंड सर्कल जो है आपने निशान लगाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो इस तरह से जो है scarf बनाना इतना कोई ज़्यादा आसान है और इतनी ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है, बस आपने जो है ना कोशिश करनी है। तो एक दफ़ा गलत होगा, दूसरी दफ़ा गलत होगा, बट तीसरे टाइम जो है ना वो बहुत ही अच्छा सा आपने ख़ुद तैयार कर लेंगे आप। तो बस आपने जो है हिम्मत नहीं हारनी, कोशिश ज़रूर करनी है आपने। और इस महंगाई के दौर में जो है ना बच्चों के scarf बाहर से ख़रीदना बहुत ज़्यादा मुश्किल है और इस तरह से आप जो है घर में ही तैयार कर लें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। और इतना ज़्यादा कोई भी मुश्किल नहीं है, ये मैं समझती हूँ ये scarf बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। और इस तरह से पूरी राउंड जो है हमारी जो है निशान कंप्लीट हो गई है। और अब मैं यहाँ इसकी जस्ट cutting कर लूँगी। बस आपके पास जो है ना scarf का जो है ना नाप होना चाहिए, ठीक है। आप किसी भी साइज़ की scarf जो है ना नाप हो आपके पास, आप उसी तरह से जैसे मैं निशान लगाई हूँ scarf से इंची टेप को नाप कर, आपने सेम अपने scarf की जो है ना जो भी लेंथ आ रही है आपने उसकी लेंथ रखनी है। और लेंथ जो है फ्रंट साइड जो है एक इंच आपने कम कर देनी है। इस तरह से आपने ये सर्कल जो है आपने cutting कर लेंगे आप। और इस तरह से जो है अब ये देखें ये जो सर के पास से जो खुली हुई साइड होती है ना, अब आप इसकी जो है मेजरमेंट आप इस तरीके से करेंगे। ये देखें मैं जस्ट आपको नाप से बताती हूँ और बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। ये देखें अब ये हमारी आठ इंच आ रही है।
और इस तरह से जो है अब मैं इसको नाप ली हूँ, अब मैं इसको जस्ट निशान लगा लूँगी सिंपल। और ये जो इसकी मेजरमेंट आई है आठ इंच, तो इसकी जो है ना बंद में करी थी नौ इंच, ठीक है, क्योंकि ये जर्सी फैब्रिक है स्कार्फ वाली जो हमारे पास नाप है और वो स्टिचबल हो जाती है। तो इसमें जो है आपने अगर आपके पास जर्सी फैब्रिक है तो आपने उससे जो है इसके निशान जो है एक इंच जो है एक्स्ट्रा आप लगा दें, ठीक है। या स्कार्फ बच्ची को आप पहना कर देख लें, अगर आपको लूज़ हो रही है, फिट हो रही है, तो इसके हिसाब से जो है ना आपने बस चौक की जो है मार्क करनी है और उसके अलावा जो है ना आपने एक्स्ट्रा पीसेस को नीचे की तरफ बंद कर देनी है। और इस तरह से सेंटर में आपने एक छोटा सा कट लगा लेना है स्कार्फ के ऊपर साइड, ठीक है। और इस तरह से ये जो है अब इसकी जो है साइड बंद बंद कर देंगे बाद में। और बाहर के जो रेडीमेड स्कार्फ होते हैं ना वो स्टिच वाली होते हैं क्योंकि वो जर्सी फैब्रिक में होते हैं। और इस तरह से अब मैं इसकी जो है सर के पास की जो जो राउंड है ना अब मैं इसकी निशान लगाऊंगी। तो इस तरह से जब मैं नापी थी तो मैं ये चार इंच आई थी और हाफ इंच हमारी सिलाई में चली जाएगी। इसकी जो पूरी फुल जो राउंड है ये हमारी नौ इंच की आएगी, ठीक है। तो इस इससे ये होगा कि हमारी पट्टी जो है हम नौ इंच की कटिंग करेंगे। और अब यहाँ इसकी जो है माथा पट्टी की ये जो चौड़ाई है ये हमारी तीन इंच आ रही है, ठीक है। और अगर हम सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लेते तो ये हमारी साढ़े तीन इंच बनती। तो यहाँ जो है माथा पट्टी जो है ये थोड़ी सी चौड़ी है और मैं जो हूँ फ़िक्स जो है इसकी मेजरमेंट जो है मैं तीन इंच रखूँगी, ठीक है। और अब ये जो राउंड सर्कल जहाँ से हमने घेर कटिंग करी है स्कार्फ की, ये वही फैब्रिक है, इसकी कोने वाली साइड जो है अब मैं इसे डबल फोल्ड करूँगी इस तरह से। और इस फैब्रिक को डबल फोल्ड करने के बाद जो है मैं यहाँ से इसकी स्ट्रेट कटिंग कर लूँगी। और अब इसके बाद जो है इंची टेप से मैं यहाँ इसकी नौ इंच की निशान लगाऊंगी। ये साढ़े चार इंच हमारी फुल कंप्लीट है और अब जब मैंने इसे डबल किया तो ये हमारी नाइन इंच बन गई। तो इस तरह से हम इसकी जो है निशान लगा लेंगे और नौ इंच जो है हमारी निशान जो है ये कंप्लीट है। और इस तरह से अब मैं इसकी जो चौड़ाई है ना वो हम इसकी चौड़ाई नापेंगे। तो मैंने आपको बताया कि मैं इसकी चौड़ाई जो है तीन इंच निशान लगाऊंगी। और इस तरह से सब तरफ से आपने तीन इंच देख लेनी है बिल्कुल आराम से। और अब मैं यहाँ जस्ट इसकी जो है स्ट्रेट सिंपल कटिंग कर लूँगी। और इस तरह से जो है स्कार्फ बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, आपने ट्राई ज़रूर करना है। और मुझे एक प्यारा सा कमेंट्स करके आप मुझे ज़रूर बताना, आपने अगर स्टिच की है तो आपकी कैसी स्टिच हुई है ये भी बताना, और आपको मेरी स्टिच कैसी लग रही है ये भी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और इस तरह से अब मैं इसको डबल फोल्ड करी और एक पिन से जो है हम इसे सिक्योर कर लेंगे सबसे पहले। और जिस तरह से आस्तीन की मेथड हम लगाते हैं ना निशान, इसी तरह से आपने ये निशान जो है राउंड निशान लगानी है। और निशान लगाने के बाद जस्ट हम इसे कटिंग कर लेंगे और इस तरह से जो है हमारी कटिंग कंप्लीट हो जाएगी स्कार्फ। और अब ये इस राउंड को जो है कटिंग करने के बाद हमने जो है सेंटर में एक छोटे से कट जो है आपने लाजमी लगाना है, ठीक है। और ये कट जो है बहुत मेन है, ये आपको लाजमी कट लगाना है। और अब इसके बाद जो है लेस को मैं इस तरह से रखूँगी, दोनों साइड से बिल्कुल लेस को आपने बराबर रखना है। और अब इसके बाद जो है इसी शेप में जो है आपने कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से लेस की जो है कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है।
और अब इसके बाद जो है मैंने दोनों सेंटर में जो है चौक से निशान में लगाई हूँ और अब इसके बाद जो है सेंटर की एक बीच से निशान लगा लेंगे। और अब ये निशान लगाने से ये होगा कि हमारी लेस जो है ना बहुत आसानी से ये हमारी लेस कंप्लीट लग जाएगी। और अब इस तरह से अब मैं इसकी यहाँ फ्रील कटिंग करने से पहले जो भी हमारी जो एक्स्ट्रा जो ख़राब जैसी फैब्रिक है ना उसे हम कटिंग करके हटा देंगे। और ये फ्रील कटिंग करने के लिए जो है ना ये बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारे जो फ्रील में जो हम जो सिलाई लगाएंगे ना वो हमारी जो है सिलाई लगाने में कोई भी परेशानी नहीं हो, किसी किस्म का जो है रेशा हमारे पास ना हो। इससे जो ये होता है फ्रील की जो सिलाई जो हम करेंगे ना दोनों साइड, तो वो हमारी जो है मोटी मोटी सी स्टिच जो है होगी। और इस तरह से क्लीन करने के बाद जो है ना हेमिंग जो है वो हमारी बिल्कुल बारीक सी हेमिंग होगी। और अब मैं यहाँ इसकी फ्रील की जो लंबाई है मैं यहाँ साढ़े तीन इंच लगा रही हूँ। आप चाहें तो चार इंच की फ्रील भी आप कटिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ साढ़े तीन इंच की इसकी फ्रिल में कटिंग करूँगी और इस तरह से कटिंग कर लेंगे। और मेरे पास यहाँ कपड़े की जितनी लेंथ थी मैं उसको बिल्कुल बराबर करके सारी लेंथ को जो है फ्रिल में यूज़ कर ली हूँ। और अब मेरे पास यहाँ जितनी फुल घेर है scarf की, इसमें जो है हमने फ्रिल लगानी है, ठीक है। और फ्रिल किस मेथड से लगानी है ये देखें। अब जितनी जो फुल घेर है ना आपके पास, इसके लिए आपने फुल घेर के लिए आपने डबल फैब्रिक जो है फ्रिल की लेनी है। बस आपने ये ध्यान रखना है जितनी भी आपकी घेर हो उससे जो है आपने फ्रिल जो है डबल लेनी है। जब आप पूरी डबल लेंगे तो आपकी फ्रिल जो है वो बहुत ही घनी सी और फिनिशिंग वाली फ्रिल आपकी लगेगी प्यारी सी। और इस तरह से बस आपने ये ध्यान रखना है जितनी आपकी घेर है फ्रिल जो है आपकी डबल होनी चाहिए, चाहे वो अगर आप आस्तीन में फ्रिल लगा रहे हो या दामन में फ्रिल लगा रहे हो, बस आपने जो है ना फैब्रिक डबल रखनी है, ठीक है, हमेशा। और अब इसके बाद जो है यहाँ मैं लेस की stitching कंप्लीट कर लूँगी। तो मैं यहाँ सबसे पहले जो है गोल्डन वाली जो लेस है अब मैं इसको जो है सिलाई से कंप्लीट कर लूँगी। और इस तरह से जो है हम लेस की जो सिलाई है ना वो बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन तरीके से आपने लगानी है। और इस तरह से बूट जो है ना आपने लाजमी उठाकर कपड़े को अच्छी तरह से सेट करके लेस को जो है लेस को जो है सिलाई से कंप्लीट करनी है। और इस तरह से जो है ना बूट की मदद से जो है ना आपकी सिलाई जो है वो बहुत फिनिशिंग से तैयार होती है। तो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने जब भी कोई लेस वगैरह आप लगाए ना तो आपने बूट उठाकर जो है ना कपड़े को लाजमी जो है सेट करना है। अब पहले मैं गोल्डन वाली में सिलाई लगाई थी, अब मैं इसको ग्रीन में भी सिलाई लगाकर इसे अच्छी तरह से मैं इसे पक्का कर लूँगी। तो ये सिलाई जो है हमारी कंप्लीट हो गई। और अब इस तरह से अब जो है ना इसकी सेंटर में ये देखें, अब ये इसकी सेंटर है ना, दोनों के सेंटर को आपने बराबर रखना है और बराबर रख कर इसकी सिलाई जो है बिल्कुल आराम से ये सिलाई लगानी है, कोई भी आपने जल्दबाजी नहीं करनी, बिल्कुल छोटी छोटी सी सिलाई जो है आप इसकी कंप्लीट करें इस तरह से। एक साथ जो है ना ये सिलाई कभी भी नहीं आएगी, तो आप बस कोशिश करें दोनों पीसों को जो है ना साइडों से बिल्कुल आपने बराबर रखना है और छोटी छोटी सी सिलाई लगाते हुए ना आपने आगे की तरफ आनी है इस तरह से। और अब यहाँ तक जहाँ हमारी लेस है यहाँ तक हम इसकी सिलाई जो है ये लगाएंगे हाफ़, और हाफ़ वाली स्टिच जो है वो हम बाद में लगाएंगे।
तो इसी तरह से हम इसकी दूसरी साइड की भी सिलाई लगा लेंगे और इस तरह से जो है ना मुझसे सिलाई नहीं लगती, तो मैं जो हूँ ना इसे इस तरह से पलट कर इसे सिलाई लगाती हूँ। तो इस तरह से जो है मेरी हाथ इस तरह से सेट हो जाती है और इस तरह से मैं आराम आराम से इसकी जो है ये भी सिलाई जो है हम कंप्लीट कर लेंगे। तो सिलाई में जो है ना आप अगर जल्दबाजी करेंगे ना तो आपकी सिलाई बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी और सिलाई जो है वो ख़राब हो जाएगी, फिर आपको खोलनी होगी, इससे जो है ना आपकी टाइम वेस्ट होगी। तो आप कोशिश करें जो आप पहली जो सिलाई कर रहे हैं ना उसमें ही आपने बिल्कुल आराम से सिलाई करनी है, तो आपको जो है ना खोलने की भी नीड नहीं होगी। इस तरह से ये देखें अब, अब ये जो है एक सिलाई जो है हमारी कंप्लीट हो गई है और अब हम इसकी दूसरी सिलाई लगाने के लिए जो है ना ये देखें इस तरह से हमें फ़ोल्ड करने की ज़रूरत होगी तो हमें जो है ना थोड़ी परेशानी होगी। तो अब मैं यहाँ क्या करूँगी, इसकी जो है एक कच्ची सी सिलाई जो है हम इसको लगा कर हम पहले इसे कंप्लीट कर लेंगे। और ये वाली जो है कच्ची सिलाई लगाने के बाद जो है अब मैं, अब हमें ये बंद करनी होगी, ये वाली साइड जो है ना हमारी, ये देखें ये वाली जो साइड है ना ये हमें सबसे पहले जो है इसको हमें बंद करनी है। इसकी जो है हम जहाँ तक हमने जो ये चौक के निशान लगाई है ना हमने जस्ट इसको यहीं तक सिलाई करनी है। ये वाली हेमिंग जो है बस इतनी सी ही हमने जो है ये हेमिंग करके कंप्लीट करनी है। और अब मैं सेम इसी तरह से दूसरी साइड की जो हेमिंग है हमारी मैं यहाँ इसे भी कंप्लीट कर लूँगी। और इसकी ये जो ये देखिए ये जो स्कार्फ का ये जो कच्चा है ना ये हमें ऊपर की तरफ करनी है और थोड़ा सा पक्का कर देंगे हम इसे एंड में, ठीक है। और अब ये दोनों सिलाई जो है हमें अच्छी अच्छी तरह से हमें हमारी जो है कंप्लीट हो गई है। और अब जो है स्कार्फ की हम इस तरह से हेमिंग करेंगे। तो इस तरह से जो है ना ये सिलाई जो है हमें नज़र नहीं आती नीचे की हेमिंग। तो मैं क्या करूँगी यहाँ इस तरह से मैं नहीं लगाऊंगी, तो स्कार्फ को जो है इस तरह आपने फ्रंट साइड जो है पलट लेनी है और इस तरह से जो है ये टॉप की सिलाई जो है ना ये बिल्कुल आसानी से लग जाएगी और आपको नज़र भी आएगी सही तरीके से। और अब ये देखें अब जो है ना इस सारे कच्चे को जो है ना स्कार्फ की जो पहली वाली जो सिलाई है उसे आपने बिल्कुल अंदर की तरफ करनी है और इसे अच्छी तरह से आपने सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो मुझे जो है यहाँ पे ज़रा और फैब्रिक जो है अंदर की तरफ फोल्ड करनी हो रही है, ठीक है। कपड़े बस आगे की तरफ से जो है ना आपने बिल्कुल कपड़े को जो है ना बराबर करना है ताकि आपके कपड़े में बिल्कुल भी झोल वगैरह ना आए और सिलाई जो है वो आपकी बिल्कुल फिनिशिंग से लगे। तो ये देखें इस तरह से जो है ना हमारी सिलाई जो है आराम आराम से जो है मैं इसे अंदर की तरफ कपड़े जो है फ़ोल्ड कर रही हूँ और इस तरह से जो है हमारी जो है सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। और अगर यहाँ तक मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स में जो है ना मेरी वीडियोस को जो है ना आप शेयर भी करें। और लास्ट में जो है ना ये देखें आपने क्लिपर की हेल्प से जो है ना सारे कच्चे को अंदर की तरफ करके और लास्ट में जो है ना आपने पक्का जो है लाजमी करना है। तो इस तरह से जो है ये हमारी सिलाई जो है कंप्लीट हो गई है। और इसकी जो है अब ये जो है ना इसकी जो बैक साइड की जो फिनिशिंग है ना ये देखें बिल्कुल भी आपको जो है ना कच्चा वगैरह बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। और अब यहाँ अगर इस स्कार्फ में जो है ना मुझे अगर नीचे फ्रिल नहीं लगानी होती ना तो सबसे पहले मैं इसकी साइड बंद करती, ठीक है। और साइड बंद बंद करने के बाद जो है ना मैं एक साथ जो है पूरे राउंड को जो है हेमिंग कर देती। अब मुझे क्या करना है, यहाँ सबसे पहले जो है मैं यहाँ इसकी हेमिंग करूँगी, उसके बाद जो है मैं इसमें फ्रील लगाऊँगी, उसके बाद जो है इसकी फ्रंट साइड जो है मैं इसे बंद करूँगी। इससे ये होगा कि हमारी जो है फ्रील लगाने के टाइम जो है ना हमें परेशानी नहीं होगी अगर हम राउंड इसकी बंद कर देंगे। तो इससे अब मैं जो है ना यहाँ इसकी जो राउंड की जो सिलाई लगा रही हूँ ना, मैं इसको डबल फोल्ड करके अभी मैं नहीं लगा रही हूँ सिलाई, क्योंकि अगर हम डबल फोल्ड करेंगे तो हमारी जो है ये राउंड की सिलाई फिनिशिंग से नहीं लगेगी। तो आपने भी यूँ ही करना है, जब भी आपके पास अगर कोई अम्ब्रेला फ़्रॉक हो या कोई राउंड वाली जो भी आपके पास फोल्डिंग हो ना, तो आपने उसे डबल एक साथ नहीं करनी है, आपने जस्ट उसे सिंपल एक सिलाई करनी है। उसके बाद अब मैं यहाँ इसकी डबल stitching कंप्लीट करूँगी। और अम्ब्रेला फ़्रॉक वगैरह की जब भी आप कोई हेमिंग वगैरह करें ना, तो आप इसी तरह से करें। तो आपकी जो है ना, अब अब मैं इसके आपको ना फिनिशिंग चेक करवाऊँगी, देखें आप। अब ये बिल्कुल भी राउंड नहीं होगी, बस इसमें ये है ना जब मेहनत करनी होती है, आपने एक सिलाई जो है ना सिंगल वाली आपने पहले पूरे राउंड में सिलाई लगानी है, उसके बाद आपने जो है ना ये टॉप स्टिच लगा देनी है। और इस तरह से ना इतनी ज़्यादा कोई आसानी भी होती है ये हेमिंग करने में कि आप सोच भी नहीं सकेंगे कि आपकी हेमिंग जो है इतनी ज़्यादा फिनिशिंग से आपकी हेमिंग कंप्लीट हो जाएगी। और इस हेमिंग में अगर आप लेस नहीं भी लगाएंगे तो भी आपकी फिनिशिंग से ये हेमिंग लगेगी। और अब मैं यहाँ इसकी फ्रिल कंप्लीट कर लूँगी। तो जो भी हमारी फ्रिल में आपके पास जॉइंट है उससे आप सबसे पहले आप जॉइंट कर लें। और यहाँ मेरे पास सारी फ्रिल में जो है जस्ट एक ही जॉइंट मेरी आई है, तो मैं इसे सबसे पहले जॉइंट कंप्लीट करूँगी। और अब मैं इसे सीधे वाली साइड जो है नीचे रखी हूँ और उल्टे साइड जो है ऊपर रख कर इसे मैं यूँ इस तरीके से अब अब मैं इसे फोल्ड करूँगी। और ये पट्टी जो है हमारी स्ट्रेट है, तो मैं इसे यहाँ डबल फोल्ड करके एक साथ मैं इसकी हेमिंग कंप्लीट करूँगी। और बस ख्याल ये रखना है जहाँ पे आपकी जो मशीन के पास जो है हाथ है नीचे की तरफ, इसे आपने जो है खींच कर हेमिंग करनी है। तो ये सिलाई जो है आपकी बहुत ज़्यादा बारीक से आपकी सिलाई लगेगी। और ये जो सिलाई लगाने के लिए जो है ना आपको जो है ना प्रैक्टिस की ज़रूरत है। आप कोई भी ऐसी हैवी फैब्रिक आप ले लें और उस फैब्रिक में जो है ना आप हेमिंग जो है ना ट्राई करें हेमिंग बनाने की। तो इस तरह से आपकी प्रैक्टिस जो है वो कंप्लीट होगी, तो आपकी जो है सिलाई जो है ख़ुद बारीक सी stitching होगी। और अब मैं यहाँ इसकी हाफ़ इंच ये जो सिलाई सिलाई सॉरी सिलाई कह रही हूँ, चौक की जो निशान लगाई हूँ इसमें हमें फ्रिल बनाऊँगी और हाफ़ इंच जो हमारी ऊपर की तरफ ये हमारी डिज़ाइनिंग बनकर तैयार होगी। और इसमें जस्ट आपने क्या करना है, दोनों हैंड जो है ना आपकी इसको जो है ऊपर की तरफ कपड़े को करना है और इस तरह से जो है आपकी जो है फ्रिल आपकी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखें इस तरह से। और इसमें जो है ना मशीन की कोई कारीगरी नहीं है, जस्ट आपने जो है ना फोकस किस पे करनी है, पाँव पा, पायदान जो है ना आपकी जो मोटर है छोटी वाली, इस पे आपने फुल फोकस करनी है। क्या फोकस करनी है कि आपने जो मोटर जो है बिल्कुल बारीक हल्की हल्की सी चलानी है मोटर, बिल्कुल भी आपको तेज़ मशीन जो है नहीं चलानी है। मशीन जो है आपने बिल्कुल स्लो स्लो चलानी है। और इस जब आप मोटर स्लो चलाएंगे तो आपकी ये फ्रिल जो है आसानी से बनकर तैयार होगी। अगर आप एक साथ जो है ना मोटर चला देंगे तो वो आपकी जो है ना ना फ्रिल बनेगी, कुछ भी नहीं होगा ना अच्छा कुछ भी नहीं होगा।
तो बस आपने ख़याल ये करना है कि आपने मोटर जो है बिल्कुल स्लो स्लो चलाकर ये फ्रिल तैयार करनी है। और अब इस तरह से हेमिंग वाले पीस के ऊपर जो है ना आपने इसे रख कर और जो भी फ्रिल हमारी मुड़ी हुई है आपने इसको बिल्कुल जो है सीधी करके आपने इसकी सिलाई जो है कंप्लीट करनी है। और जो सिलाई हम फ्रिल में लगाए हैं ये सिलाई हम जस्ट उसी सिलाई के ऊपर ही ये सिलाई लगाएंगे। I hope मेरे समझाने का मेथड जो है वो आपको इंशाअल्लाह समझ आ जाए। और मेरी कोशिश ये होती है जो मैं आपको सिखा रही हूँ ना वो आपको लाजमी जो है समझ आ जाए, क्योंकि आप, आप अगर टाइम वेस्ट कर रहे हैं मेरी वीडियो देखकर और मैं अगर अपना टाइम वेस्ट कर रही हूँ, अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है तो मेरी वीडियोस बनाने का मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो अगर आपको अच्छी लगे मेरी सिलाई तो प्लीज़ मुझे एक प्यारा सा कमेंट्स करके आप मुझे लाजमी बता दिया करें कि सिस्टर आपकी सिलाई जो है ना मुझे अच्छी लगती है। इस तरह से तो मुझे जो है खुशी होगी कि आप, मैं जो हूँ अच्छी तरह से समझा रही हूँ और आपको अच्छी तरह से समझ आ रही है। तो इस तरह से फ्रिल जो है हमारी कंप्लीट लग गई है और अब मैं यहाँ इसकी लेस की सिलाई कंप्लीट करूँगी। और अगर मेरी stitching एंड cutting में आपको कुछ भी ना आए समझ में तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकती हैं आप मुझसे, मैं अगेन से उसी टॉपिक पर आपको जो है वीडियो बनाकर अपलोड कर दूँगी। ओके, और अब इसके बाद जो है then मैंने लेस की जो है सेकंड साइड है इसकी भी stitching मैं कंप्लीट कर ली हूँ और इस तरह से जो है हमारी stitching कंप्लीट हो गई है। और अब मैं यहाँ इसकी राउंड बंद करने के लिए सबसे पहले जो है अगेन से एक बार फिर आपने जो है scarf से नाप लेनी है। और ये देखें ये जो है ना स्टिचवल है, ठीक है, ये जर्सी फैब्रिक है, इससे मैं जो है ना मैं हाफ़ इंच या एक इंच जो है ज़्यादा बंद करूँगी। और अब इस तरह से पहले मैं आठ इंच की गैपिंग थी हमारी, अब मैं इसकी नौ इंच की डिस्टेंस रख कर तो मैं इसकी साइड बंद कर लूँगी। तो इस तरह से जो है हमारी साइड बंद हो गई है। और अब उसके बाद जो है ये हमेशा मैं कहती हूँ इस तरह से ना आपने छोटे-छोटे से नन्हे मुन्ने से कट लगा लेने हैं। और इस तरह से कट आपको लगाने से ये होगा कि आपकी जो रेशा वगैरह है ना वो नहीं निकलती है बिल्कुल भी, ट्रायंगल शेप में अगर आप कट लगाएंगे। और इस तरह से ये हमारी ब्यूटीफुल सी scarf जो है बनकर तैयार हो गई है। और ये बहुत ही, अगर आपने scarf जो है ना अगर आप फ्रिल स्टाइल बनाते हैं ना तो वो बहुत ही प्यारी सी लगती है। और कोशिश करें कि आप ये जो है ना फ्रिल की आप प्रैक्टिस करें। मैंने इसकी डिटेल आपके साथ में शेयर कर दी है फ्रिल बनाने की, तो आप जो है ना ट्राई ज़रूर करना, ठीक है। जैसी भी आपकी बने आप बस ट्राई ज़रूर करें बनाकर, कोई भी आप एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लें और उसमें जो है ये फ्रिल बनाने की आप ट्राई ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।